यदि mahabharat को पढ़ने का समय न हो तो भी इसके नौ सार या सूत्र हमारे जीवन में उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। अंत तक जरूर पढ़े। संतानों की गलत मांग और हठ पर समय रहते अंकुश नहीं लगाया गया तो अंत में आप असहाय हो जाएंगे। आप भले ही कितने बलवान हो, लेकिन अधर्म के साथ हो तो आपकी विद्या, अस्त्र-शस्त्र, शक्ति और वरदान सब निष्फल हो जाएगा। संतानों को इतना महत्वाकांक्षी मत बना दो कि विद्या का दुरुपयोग कर स्वयं नाश कर सर्वनाश को आमंत्रित करे। कभी किसी को ऐसा वचन मत दो कि आपको अधर्मियों के आगे समर्पण करना पड़े। संपत्ति, शक्ति व सत्ता का दुरुपयोग और दुराचारियों का साथ अंत में स्वयं नाश का दर्शन कराता है। अंध व्यक्ति अर्थात मुद्रा, मदिरा, अज्ञान, मोह और काम अंध व्यक्ति के हाथ में सत्ता भी विनाश की ओर ले जाती है। यदि व्यक्ति के पास विद्या विवेक से बंधी हो तो विजय अवश्य मिलती है। हर कार्य में छल, कपट व प्रपंच रचकर आप हमेशा सफल नहीं हो सकते। यदि आप नीति, धर्म व कर्म का सफलतापूर्वक पालन करेंगे तो विश्व की कोई भी शक्ति आपको पराजित नहीं कर सकती। यदि इन नौ सूत्रों से सबक लेना संभव नहीं होता है तो जीवन में mahabharat संभव हो जाता है।